जंगल में मंगल की बात आपने सुनी होगी और मिट्टी के धोरों के बीच में हरा भरा एक जंगल बनाना, ये बड़े ही समर्पण भाव से और संकल्पित भाव से काम किया जाए तो हो सकता है। ऐसा ही एक कार्य हम आपको दिखा रहे हैं। एक नज़र आप चारों तरफ हमारे कैमरे के माध्यम से डालेंगे। मैं रोहित से कहूँगा कैमरा एक बार चारों तरफ घुमाएं, साथ में टीले आपको दिखाएं और टीले के साथ जब हम हरियाली की ओर जाते हैं तो आपको कुछ पेड़ों का झुरमुट नज़र आएगा। और ये पेड़ों का झुरमुट एक पेड़ का नहीं है, बहुत सारे अलग अलग पेड़ों का झुरमुट है। और इनके बीच में से होते हुए फिर हम अपनी बात को शुरुआत देंगे और आपको बताएंगे कि ये क्या जगह है और किस तरीके से इसको तैयार किया गया है। ये एक जगह है जो कि खिवंसर गांव सरदार शहर तहसील में पड़ता है और चूरू से जब सरदार शहर की ओर आते हैं तो ये गांव बीच में आता है और इस गांव के पास में ही ये एक बहुत बड़ा खेत है जहां पर ये हरियाली हमें नज़र आई। और इस हरियाली की जब जिज्ञासा जागी, हालांकि 4-5 साल पहले मैं यहाँ पर आके गया था, इस जगह को देखा था और इस जगह की पूरी जानकारी उस समय ली थी, लेकिन इस समय इन पेड़ों की जो हाइट है वो बढ़ चुकी है, ये पूरा जंगल का रूप जो है बन चुका है। इसके प्रणेता, इसको तैयार करने वाले युवा हमारे साथ हैं और कहते हैं कि युवा खेतों की ओर नहीं आ रहे, लेकिन ये उदाहरण हम आपको देंगे कि ये युवा हमारे साथ हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद साहब।
आपका कृष्णपाल सिंह जी नाम है और खीवणसर गांव से आप बिलोंग करते हैं। आप कृष्णपाल जी कहाँ रहते हैं अभी वर्तमान में?
यहीं गांव में ही सर।
और मूल रूप से आप बीकानेर में विराजते थे?
हाँ, परिवार मेरा बीकानेर में रहता है, बच्चे बीकानेर पढ़ते हैं।
बीकानेर में है। अच्छा, सारा परिवार आपका बीकानेर है। यहाँ कितने बीघा खेत है जो आपने इन पेड़ों को समर्पित कर रखा है?
ये लगभग 100 बीघा है सर।
100 बीघा खेत है।
हाँ,
तो 100 बीघा खेत गांव के एकदम टच में है। लोग बहाना बनाते हैं, गायें हमारे पशु जो है वो हमें इन पशुओं, इन पेड़ों को जीने नहीं देती या ये पेड़ लगते नहीं हैं। एक शुरुआत इन्होंने की थी, कब की थी आपने बना जी ये शुरुआत?
2008 में।
2008 में। कितने पेड़ आपने इस 100 बीघा ज़मीन में लगाए थे?
स्टार्टिंग में सर 1000,
जी, 1000 पेड़ लगाए थे। फिर उसके बाद में बढ़ते बढ़ते कितने हो गए?
आज हैं 14 से 15 हज़ार के बीच में पूरे जो पेड़ बन चुके हैं
जी, 15,000 पेड़ जो हैं वो बन चुके हैं यहाँ पर। और किस किस चीज़ के पेड़ जो हैं वो हैं?
सर। लेसुआ है, आंवला है, कैरुंदा है, बील पत्र है, बोल्डी है, आपके अरडू है, हाइब्रिड खेजड़ी Rajasthan में सिर्फ सबसे ज़्यादा अपने यहीं पे है।
यहीं पर आपके पास ही है हाइब्रिड खेजरी, जिनको काजरी की जो है जांटी कहते हैं, then है जी।
हाँ हाँ, वो कम then हाँ then हाँ।
ये काजरी की जो जांटी है, ये जो खेजड़ी है, इस पर सांगरी बहुत अच्छी आती है। इसका जो पत्ता है वो बहुत बड़ा नरम होता है और भी बहुत सारी खासियत है, हम जानेंगे। बना जी, क्या खासियत इसकी मानी जाती है?
एक तो सर ये जल्दी सांगरी देनी स्टार्ट कर देती है, दूसरी इसकी सांगरी और जो अपने देसी है उसमें बहुत फ़र्क है।
फर्क आता है
जब अपन बेचने जाते हैं तभी भी क्वालिटी में भी फ़र्क है, हाँ भाव में भी फ़र्क मिलता है।
क्वालिटी में और भाव में भी। आपको लगभग क्या भाव मिलता है इसका?
सर 70 से 100 रुपये, 150, कई बार 200 भी मिल जाता है ये भाव।
ये भाव किलो का मिलता है।
हाँ,
तो ये सांगरी का भाव मिलता है। आप देखिएगा, लोग बड़े बड़े उद्योग ज़रूर लगा रहे हैं, नए नए स्टार्टअप कर रहे हैं, लेकिन ये स्टार्टअप अगर आपने कर दिया तो ये स्टार्ट होने तक ही आपको टेंशन देता है। स्टार्ट होने के बाद में ये व्यापार बढ़ता जाता है। और इसको व्यापार ना माने, इसको आप कई पक्षियों की, हजारों पक्षियों की शरण स्थली माने, आप इसको कई जीवों का जीवाश्रय माने और जीवन देने वाला स्थान माने। और इस स्थान की शुरुआत इन्होंने 2008 से की।
एक बार वो लेपर्ड भी आ गया था चुरू में, अपने आया था ना सर, इसी खेत में पकड़ा था।
कैसे जी? हाँ, एक यहाँ पर तेंदुआ पकड़ा गया था, वो खिवंसर के इसी खेत में, यहाँ पर जंगल के बीच में ही आया था और यहीं पर पकड़ा था। तो कैसे आपको इसकी सूचना लगी थी?
हम तो हमारा डेली का काम कर रहे थे, पता लगा कि भाई है, और गवर्नमेंट कलेक्टर साहब और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उसके पीछे लगे हुए थे।
हम्म हम्म हम्म
उन्होंने फिर आके इन्फॉर्मेशन दी कि भाई आपके खेत में तेंदुआ है।
हम्म हम्म
फिर उन्होंने ट्रैंक्विलाइजर से उसको बेहोश करके लेके गए।
बेहोश किया, लेकर गए जी।
हाँ,
तो ये खेत था और पूरे चारों तरफ टीले नजर आएंगे, उन टीलों के बीच में ये जंगल इन्होंने बनाया है। तो ये जंगल बनाया है। बना जी, ये जो जंगल आपने जब शुरुआत की, क्या क्या तकलीफें आई थी एक आम किसान को जो आती हैं, उनको कैसे आपने समाधान किया?
तकलीफ़ें तो बहुत आई थी।
जी।
शुरू में परिवार ने भी साथ नहीं दिया, फिर धीरे धीरे पिताजी का बहुत सहयोग रहा।
हम्म हम्म
बाद में जब जब जैसे जैसे बढ़ता गया, जब पिताजी ने बहुत ही खुले दिल से, आर्थिक रूप से भी, हर तरीके से।
सहयोग दिया।
और मेरे धर्मपत्नी है वो काफ़ी पढ़ी लिखी है, वो भी 7 साल गांव में मेरे साथ रही, जबकि उसने PhD की भी है, फिर भी वो भाई कि चलो आपकी इंटरेस्ट है तो कोई बात नहीं, ऐसे करके फिर धीरे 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 धीरे।
हम्म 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 शुरुआत हो गई।
हाँ
तो यहाँ पर पशुओं से संबंधित और भी समस्याएं आई आप?
हाँ सर, शुरू में पशु लाए थे तो हमारे पास खुद का चारा नहीं था।
हम्म
आज खुद का चारा है, मोल बहुत मुश्किल से लाना, थोड़ा बहुत कोई लाना पड़ता है।
लाना होता है। तो आपका जैसे पशु आप खुद भी रखते हैं और इन पेड़ों की भी रखवाली करते हैं, क्या लाभ एक अगर किसान, युवा किसान की बात करें, किसी के पास 10 बीघा खेत है, 20 बीघा खेत है, क्या इसमें फसल और पेड़ दोनों हो सकते हैं?
बिल्कुल हो सकते हैं।
जी।
अब आप देखो मेथी 25 बीघा में मेथी लगा रखी है मैंने, और 22 बीघा में जो है, और 10 बीघा में सरसों है, और बाकी है पशुओं के लिए हरा चारा और कणक।
हम्म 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 सब कुछ है।
हाँ,
खेत एक जगह भी एक इंच भी खाली नहीं है।
खाली नहीं है।
जी। और लोग देखिए, आपको एक सूचना हम दे दें कि पेड़ काट कर लोग खेती करते हैं, ये बड़ा गलत बात है। पेड़ को जीवित रखें और खेती साथ में करें। लोग कहते हैं नीम के नीचे नहीं होता, अरंड के नीचे नहीं होता, जांटी के नीचे नहीं होता। यहाँ सारे पेड़ लगे हुए हैं और सबके नीचे फसल है और हर पेड़ के नीचे फसल का जो एक रूप है वो भी अलग दिख रहा है।
और एक सबसे बड़ी बात हुक्म ये है कि जिस दिन मैंने ये बोरिंग स्टार्ट की थी तो 16 फुट पे बोरिंग स्टार्ट की थी।
हम्म हम्म
आज कम से कम कितने साल, 10-12 साल हो गए, वो बोरिंग वहीं चल रही है।
हम्म अच्छा।
या तो इन पेड़ों का करामात है या भगवान जाने क्या, मुझे तो पेड़ों का ही लगता है सर।
हम्म हम्म जी। अच्छा, कितनी कितनी 116 फीट कितना किया था आपने?
हाँ नहीं सर, सिर्फ 16 फीट बोरिंग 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 170 पे तो वाटर लेवल था, उसके बाद में 16 फीट ही, हाँ, और मोटर चला दी थी और वो चलती रही चलती रही।
अच्छा, 16 फीट ही पानी, हाँ, वाटर लेवल था, 16 फीट रखा आपने। जी।
अब तो मैंने 3 कुएं करवा लिए उसके बाद तो, पर वो आज भी चल रहा है, वही है।
हम्म वाटर लेवल वही है। जी। तो अब आप देख लीजिए, जहां पानी नीचे जाता जा रहा है वहां यहाँ का वाटर लेवल वहीं एज it is उतनी जगह पर ही है। और इन पेड़ों की ताकत वाकई में है। ये एक्सपेरिमेंट बहुत जगह हुए हैं कि जहां जहां पेड़ होते हैं वहां पानी का वाटर लेवल ही ऊपर उठ जाता है। तो ये पेड़ अब बड़े होने शुरू हो गए हैं, ये वाटर लेवल को भी अपनी ओर खींचेंगे। और यहाँ इतने बड़े खेत में पूरी खेती होती है, पेड़ भी हैं, और इन पेड़ों का क्या टारगेट आप मानते हैं बना जी कि इनका क्या लाभ आपको मिलेगा?
लाभ लास्ट टारगेट तो जानवरों का ही है, जानवर रखने का, जो वो धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं।
जी।
अब हमारे पास सिरोही की कम से कम 150 बकरियां है, और अब गिर पे काम चालू, जैसे आपको बताया अभी गिर पे काम चालू किया है, घोड़े भी हैं, और ऐसे करके।
हम्म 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 जी। तो ये एक प्रेरणा आपको मिलेगी। कृष्णपाल सिंह जी से आज हम मिले हैं और ये मिलने का कारण हमारा यही रहा कि आप देखिए कि जो युवा खेतों से, गांवों से बाहर जा रहे हैं, उन युवाओं को पीछे छोड़ते हुए कृष्णपाल जी खिवंसर गांव में आए, अपने परिवार को राजी किया, अपने परिवार को साथ लिया और इन पेड़ों की रंगत और इन पेड़ों की खूबसूरती जो है वो आपको अपने मुंह से बयां कर रही है कि इनको कितनी सेवा मिली है। और इन पेड़ों के बीच में लगा हुआ अनाज आपको दिखा रहा है कि ये किसी बड़ी कंपनी और बड़े बिजनेस से कम नहीं है, ये पेट भराई का एक साधन और बहुत अच्छी इनकम जो है वो ये दे सकता है। मैं बना जी से जानना चाहूँगा, कैसा आप क्या मानते हैं कि इनकम ऑफ सोर्स के लिए लोग जो दूर भाग रहे हैं उनके लिए क्या ये एक उपयुक्त साधन है?
बिल्कुल बिल्कुल है, बिल्कुल है।
जी। और
शुरुआत में कठिनाई है, वो तो हर काम में है, पर धीरे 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 जब ये अपने पैरों पे खड़ा हो जाता है उसके बाद में इसको देता ही।
हर बिजनेस में होती है। ये देता ही है, लेता नहीं है।
अब जैसे आपको मैं बताऊं, मेरे 7000 आंवले के पेड़ फ्रूटिंग पे आए हुए एक रात में नष्ट हो गए।
ओ 7,000।
कितने? 7000, काउंटिंग में 7000 काउंटिंग करके उनको उखाड़ा था, फिर भी हम डटे रहे।
अरे हम्म हम्म
उसमें कुछ गलती हमारी भी थी कि हमने लगातार 7 साल पूरी रात धुआं करते थे, फॉगिंग जिसको कहते हैं।
हम्म हम्म हम्म
7वें साल मुझे कहना तो नहीं चाहिए, पर वो Rajasthan गवर्नमेंट ने अवार्ड दिया, तो कुछ आदमी प्राउड ही भी हो जाता है, तो हमने वो फॉगिंग करनी बंद कर दी।
हम्म हम्म हम्म
उसी साल वो नुकसान हुआ 7000 पेड़।
7,000 पेड़ों का हम्म
वरना तो आप यहाँ कुछ ये दिख रहा है थोड़ा बहुत ना बीच में गैप, कुछ मतलब नहीं मतलब इस लाइन में आदमी चल रहा है तो इस लाइन में नहीं दिखता था, इतने पेड़ थे।
जी जी हाँ हाँ, कोई गैप नहीं था बिल्कुल भी। इतने पेड़ थे। तो आप देखिए कि कुछ गलती हो जाती है तो उसका भी खामियाजा हमें प्रकृति हाथों हाथ दे देती है। तो जैसा इन्होंने बताया है, आप अपने पेड़ों को ज़रूर लगाइए, खेतों को हरा भरा कीजिए और पेड़ जितने ज़्यादा से ज़्यादा लगा पाएँ आप। बना जी, क्या आप संदेश देना चाहेंगे युवाओं को, हमारे किसानों को, और क्या कुछ नया आपके पास अगर कोई अनुभव है तो आप ज़रूर।
वो यही है सर, जो अपना है उसी के उसको पकड़े रखो, उस पे ही करो, वही अंत में फ़ायदा देगा।
हम्म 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 हम्म
जैसे पुराने लोग कहते थे खेजड़ी काल पड़ते थे जब खेजड़ी साधन होता था, वही बात है।
खाने का साधन होता जी।
अब मैंने यहाँ अनार लगा के देख लिया, अनार हुए, चीकू हुए, अमरूद हुए, सब कुछ हुआ, पर कॉमर्शियली बात आई तब सांगरी ने साथ दिया, बाकियों ने नहीं दिया।
हम्म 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 साथ दिया जी, साथ नहीं दिया जी। बहुत शानदार बात, एक मर्म की बात जो है वो इन्होंने कह दी है। सांगरी ने ही पेट भरा है और उसी ने ही साथ दिया है। आप खेजड़ी लगाइए। और अब इस खेजड़ी की हम बात करें जी सर, खेजड़ी जो आपने लगाई है, इसको लगाने का तरीका कहाँ से लाएं, कैसे इसको लगाएं?
सबसे बढ़िया तरीका तो ये है कि आप वन विभाग की जो जगह जगह सरकार ने नर्सरी खोल रखी है, वहाँ से पौध ले, नई पौध लेके अपने खेत में लगाएं और फिर 3 साल बाद में उसकी बडिंग करें।
हम्म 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 हम्म
वो बडिंग के लिए आप मेरे दरवाजे 24 घंटे खुले, आप जो भी आना चाहे मैं भी निःशुल्क देने के लिए, हाँ बिल्कुल।
हम्म जी जी जी, ये सेवा रहती है आपकी। जी।
और कई लोग पैसे दे के भी कर रहे हैं, वो कामयाब नहीं हो सकती, क्योंकि पॉली हाउस में कोई चीज़ रखी हुई और फिर इस टेम्परेचर में आप लाओगे तो वो सक्सेस नहीं होगी।
हम्म हम्म जी जी, सक्सेस नहीं होगी, उसका रेशियो बहुत कम होगा जी।
हाँ हाँ
और यहाँ पर ये खुले में जो ये खेजड़ी है, आप देखें यहाँ पर जो है काजरी की ये खेजड़ी है ये जी, ये खेजड़ी जो है ये आप देखें।
हाँ, वो होगा
और ऐसी कितनी खेजड़ियाँ आपके पास हैं अभी?
6000।
6000 पेड़ हैं। तो आप देखें खेजड़ी जो है हमारे यहाँ का तुलसी माना जाता है और इस पेड़ के नीचे किसी फसल को लगा दीजिए, ये उसका साथ देती है और अपने नीचे लगी हुई फसल को बढ़ाती है। तो इस खेजड़ी को आप लगाएं और इसका लाभ, जैसे कि अभी बना जी ने बताया है कि कितना लाभ जो है हमें आर्थिक रूप से इसका मिलता है। अपने खेतों में जांटियों को ख़त्म ना करें, नए पेड़ लाइए, उसकी ग्राफ्टिंग करिए। और सहयोग के लिए बना जी ने जैसे कहा है कि दरवाजे हमेशा खुले हैं, आप आइएगा, इनके नंबर भी हम आपको देंगे, आप उन पर संपर्क कर सकते हैं और आपको जी
जो गलतियाँ हमने की सर, बहुत गलतियाँ की, वो दूसरे भाई को नहीं करने देंगे अगर हमसे संपर्क करें।
नहीं करने देंगे जी। अच्छा, अरडू के पेड़ भी आपने लगाए, इसके क्या क्या लाभ है?
अरडू के सर जो साइंटिस्ट पहले कहते थे कि भाई खेजड़ी की पत्ती बकरियों के लिए और गाय के लिए बढ़िया है, अब नई रिसर्च आई है कि भाई आपके ये अरडू के पत्ते भी बहुत ही लाभकारी हैं, बहुत ही लाभकारी।
लाभकारी हैं। तो आपके ये अरडू के पेड़ ज़्यादातर पत्ते जो है उतारे हुए हैं इनके
हाँ, ये बकरियों के लिए, गायों के लिए उतारे हुए हैं सर।
जी, और हमेशा आपका ये खान पान रहता है, रूटीन है।
अब हाँ, रूटीन है सर। अब जब यहाँ से स्टार्ट किया तो आप देख रहे हो वो इनके ऊपर वापस पत्ते आने चालू हो गए, तो वापस घूम के आएंगे तब तक इन पे वापस ये कटिंग आ जाएंगे, कटिंग के लिए तैयार हो जाएंगे।
हम्म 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 नए पत्ते आ जाएंगे जी। अच्छा, तो ये अरडू, कितने अरडू आपके पास हैं अभी?
हजारों में है सर।
हजारों में संख्या है। तो आप देखिए कि अपने जो पशु हैं उनके लिए भी एक शुरुआत से अगर देखें तो वहाँ से काटना शुरू किया, वहाँ पर पत्ते आ गए और उससे धीरे धीरे इधर जाते जाएंगे, आप राइट साइड में जाएंगे तो आपको ये लगेगा इन कटिंग जो है वो ज़्यादा होती नज़र आ रही है, और ये जब घूम के वापस वहाँ आएंगे तो वो पत्ते वापस तैयार आपको मिलेंगे। तो इस प्रकार से एक टेक्निक से जब अगर खेती करेंगे तो उसका लाभ आपको मिलेगा और युवा किसान खेती की ओर बढ़ें, यही हमारी मंशा है, यही अपेक्षा है। आप अपने आप को किसान बनाएं और किसान हमारे देश का पालनहार होता है, लेकिन उसमें कुछ परिवर्तन करें, एक युवा वैज्ञानिक किसान बने और छोटी जगह पर ज़्यादा लाभ कमाने की कोशिश करें। जैसे अभी इन्होंने यहाँ पर लगा रखा है, पेड़ अपनी जगह है और नीचे फसल जो है वो अपनी जगह है। ये लाभ जो है ये इनके द्वारा दिया गया है। और बना जी, कोई अनुभव की बात हो आप बताना चाहें तो बताएं।
एक हुक्म जो सहजना पेड़ होता है अपने घरों के आसपास लगा हुआ, उसको ज़्यादा मतलब वैल्यूएबल नहीं समझते लोग, वो इनके बराबर है अरडू के और आपके खेजड़ी के।
हम्म हम्म खेजड़ी के
इतना आयुर मतलब ये तो प्रैक्टिकली प्रूव्ड है हाँ उनके, तो वो लगाएं, उसकी ग्रोथ इनसे भी ज़्यादा
प्रैक्टिकली है, औषधीय गुण है उनके जी।
ग्रोथ है जी।
ग्रोथ है।
तो आप बना जी के
तीसरे चौथे साल वो काटने लायक और फिर मतलब फॉडर के देने लायक।
पशुओं को देने लगे जी। तो बना जी के साथ हम अब आपको अरडू भी दिखाएंगे, आपको सेंजना भी दिखाएंगे, और भी पेड़ जो लगाए हैं वो भी हम दिखाते हैं। अब जंगल के अंदर चलते हैं, जंगल ही कहेंगे, इन पेड़ों का जो गुच्छा है वो हमको बड़ा अच्छा लग रहा है, हरा लग रहा है। अंदर हम चलते हैं। जैसे कि बताया था कि यहाँ पर आंवले के पेड़ थे जिनको उखाड़ना पड़ा था। कितने बड़े बड़े पेड़ थे बना जी?
वो सामने आपको दिख रहा है उतने बड़े।
बड़ा जो अरडू के बीच में जो पेड़ है।
हाँ हाँ, पर अब हमने वापस रिप्लांटिंग चालू कर दी, इसकी जगह सहजना लगा रहे हैं अब, मतलब स्टार्ट कर चुके हैं।
सहजना कौन सा पेड़ है जी? अच्छा, ये हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पर जो है गेहूं डाल रखा है। अच्छा, आप यहाँ पर क्या खाद के रूप में क्या काम में लेते हैं?
गोबर की खाद।
गोबर की खाद और कोई भी खाद जो है?
नहीं नहीं नहीं, इनकी बहुत हो जाती है सब।
अच्छा, इन पेड़ों की खाद हो जाती है। तो आप देखिए, आम के आम, गुठलियों के दाम, पेड़ों की खाद हो जाती है और साथ में गोबर की खाद। और इनकी रंगत आप देखिए, इसमें किसी प्रकार की कोई यूरिया, कोई कंपोस्ट कुछ भी नहीं, कोई उपयोग आज तक भी नहीं डाला है।
नहीं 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 ना ना, अभी तक नहीं डाला। हाँ, अगर डालते तो हमारे आंवले ही नहीं जलते सर, वो तेजाब आता है ना, वो अगर डालते तो आंवले ही नहीं जलते।
हाँ हाँ हाँ, नहीं जलते। लेकिन आपने हमें पूरी देसी खेती की है जी।
हाँ, अभी तक तो
तो ये उदाहरण है आपके सामने, ये पूरा हम आपको इसीलिए दिखा रहे हैं कि आप इस उदाहरण से कम से कम दो किसान भी प्रेरणा लेंगे तो हमारा ये कार्यक्रम सफल हो जाएगा। और यहाँ से इन पेड़ों की आप देखिए।
डालने लास्ट में अपने खुद के पशुओं को ही है जो, क्यों फिर जहर डाल के उनको खिलाएं, ये अपने बेचना तो है नहीं, डालना तो खुद वालों को ही है, जो फिर अपने हाथ से क्यों जहर छिड़का जाए।
जी जी हाँ, जहर खुद पशुओं को ही डालना है। बहुत बढ़िया बात है। यही एक विचार जो है ये सकारात्मक विचार है और उसका फ़ायदा भी यहाँ पर नज़र आ रहा है। इन पेड़ों की रंगत, लोग कहते हैं कि सब दवाइयाँ नहीं डालेंगे तब तक जो है पेड़ बड़े नहीं हो सकते, उनको बीच में जो है बीमारियाँ लग जाएंगी। लेकिन आप इस गेहूं को देखिए, इस मेथी को देखिए जी, ये मेथी यहाँ पर लग रही है, पानी यहाँ लगाया जा रहा है और इस मेथी की रंगत आप देख लीजिए, किसी प्रकार की कोई दवाई जो है इस मेथी में नहीं लगाई गई है। हम आगे पेड़ों के बीच में जा रहे हैं। ऐसी जगह आपको चूरू जिले में एक साथ 100 बीघा जगह में आपको देखने को मिल रही है।
अब आप देखो
जी। अब यहाँ से हम आपको दिखाते हैं। सबसे पहली बात तो ये देखिए कि डोरी डालकर इन पेड़ों को लगाया गया है। सभी एक सीध में है, बीच में ट्रैक्टर आराम से चल सकता है और ये पेड़ ट्रैक्टरों के बीच में नहीं आते। और कितनी फसल लगभग हो जाती है?
सर, औसतन
मतलब जैसे क्विंटल की बात करें तो गेहूं कितना क्विंटल बीघा का हो जाता है?
उतना तो नहीं हो पाता जितना ये आपने, हाँ, पर फिर भी बहुत धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, मतलब डिक्रीज नहीं होने की बजाय इंक्रीज हो रहा है।
यूरिया और दवाइयाँ डाल के लेते हैं जी। धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है।
जैसे पहले साल 2 कुंटल ही हुआ, फिर 3, 3.5, 4, मतलब ऐसे इंक्रीज हो रहा है सर। हाँ, बढ़ता जा रहा है।
बढ़ता जा रहा है जी। तो ये देख लीजिए अब।
अब इनकी बडवार आप इसमें कुछ भी नहीं डाला हुआ, ये जो है।
देखिए। जो है
अब और कोई खेत में आप इतने बड़े जो इस टाइम नहीं पाओ।
इस टाइम नहीं मिलेगा जी। तो आप देखिए। अच्छा, इस तरफ पानी की जो है स्थिति क्या है? पानी लगभग खारा सा ही माना जाता है, ज़्यादा मीठा पानी।
खारा भी है, मीठा भी है, दोनों ही है। मैंने मूंगफली भी बोई थी सब, 8 कुंटल हुई थी, पर उसमें पेड़ इतने ज़्यादा, वो मशीन चली जो टूटे, तो पिताजी ने कहा कि एक ही काम कर, या तो इनको पाल ले या
अच्छा। सही बात है।
जो, फिर मैंने हाँ बंद कर दिया।
तो मूंगफली बंद कर दिया आपने जी। तो अब आपके पास जौ है, मेथी है, गेहूं है, सरसों है।
हाँ, सरसों है।
तो मेथी जो है ये क्या लाभ दे देती है यहाँ पर किसानों को अगर बाएं तो?
हाँ बिल्कुल बातें हैं लोग।
जी जी, बुआई करते हैं तो मेथी अच्छी होती है।
हाँ हाँ,
एक बीघा में लगभग कितनी मेथी हो जाती
बढ़िया जगह है, जैसे सब कुछ डालो उस हिसाब से तो 4.5 कुंटल तक भी सुनी है।
है? हो जाती है जी,
पर हमारे यहाँ 2.5 3 2.5 3 2.5 3।
2.5-3 क्विंटल। तो एक बीघा की 2.5-3 क्विंटल मूंग जो है मेथी हो जाती है। लेकिन बात यही है कि बिना दवाई डाले, बिना किसी प्रकार की यूरिया, बिना किसी प्रकार का कोई खर्चा किए जो है यहाँ पर ये खेती करते हैं। एक बार कैमरे को हम फिर घुमाते हैं और आपको दिखाते हैं खेत का पूरा ये दृश्य। ये एक जगह हम आपको दिखा रहे हैं जो कि खेत के दूसरे हिस्से से ली गई है और पेड़ों के बीच में अनाज देखिए। जो लोग ये कहते हैं कि पेड़ों के नीचे अनाज नहीं होता, उनके शब्दों को अब आपको यू टर्न देना चाहिए और उनको ये जवाब देना चाहिए कि हमने खिवंसर के खेत में ये देखा है कि पेड़ों के नीचे अनाज उतना ही होता है जितना आपके आम खेतों में जहाँ पेड़ काटे हुए होते हैं वहाँ होता है।
ये पेड़ डबल रक्षा कर रहे हैं, गर्मी से रक्षा कर रहे हैं। यहाँ का माहौल एकदम ठंडा हमें नज़र आ रहा है इस समय, जबकि धूप है, गर्मी है, लेकिन इस जगह का माहौल एकदम ठंडा हमें नज़र आ रहा है। पेड़ों की ठंडक और पानी जो है यहाँ पर लगातार लग रहा है, पेड़ों की जड़ें सूखती नहीं हैं और इसका लाभ जो है इन सारे जो पौधे हैं इनको मिलता है। जी, अब बना जी क्या कहेंगे आप, आपका जो ये स्थान है, आपने ना दवाई दी है और इन पेड़ों की स्थितियां भी बड़ी शानदार नज़र आ रही हैं, तो क्या संदेश हमारे किसानों को आप अपनी तरफ से और देंगे?
ये वो तो आप बेटर जज हो गम, आप दो संदेश, तो हमारे तो काम मेहनत करना है बस।
जी <laughs> जी, तो आपने बना जी के शब्द सुनी लिए, हमने तो आपको दिखाया है, अब जजमेंट आपका है। आप जो दर्शक देख रहे हैं, अपने खेतों को सूखा रखना है या अपने खेतों में हरा भरा करना है और इस चूरू जिले को हरा भरा करना है, ये एक शुरुआत है, ये बीज है। वृक्ष जब बनेगा जब पूरा जिला हमारा हरा भरा होगा और हमें आनंद आएगा। आपको भी बना जी उस दिन आनंद आएगा।
बिल्कुल बिल्कुल साहब, बिल्कुल बिल्कुल।
जी, और आपका सहयोग सबको।
नहीं, मैंने तो दिया है हुक्म, तारानगर लेके गए हुए हैं मेरे यहाँ से, बडिंग जो कलम कहते हैं, हाँ 3-4 जगह से आए, हाँ बिना एक रुपये लिए।
जी। बडिंग के लिए जी सहयोग किया है आपने। जी, तो ये बात सही है। अब यहाँ पर अगर आपको अपने खेतों में पेड़ लगाने हैं तो एक बार आप इनसे ज़रूर मुलाकात करिएगा और आपको कुछ अनुभव की बातें मिलेंगी और ये जगह जब देखेंगे तो आपको एक प्रेरणा मिलेगी। इन्हीं के साथ जो है इनके परिवार के भाई हैं, ये भी बराबर मेहनत करते हैं। इन्होंने जैसे बताया कि 80% मेहनत जो है इन खेतों के बीच में, इन पेड़ों के बीच में ये भाग भाग के करते हैं। क्या नाम है?
मेरा नाम जय सिंह।
जय सिंह जी। तो जय सिंह जी, क्या अनुभव कहता है आपका, इन पेड़ों को बचाने के लिए क्या करते हैं आप?
पानी देता है सर।
पानी देते रहते हैं और रात दिन सेवा करते हैं यहाँ पर।
हाँ, रात दिन
अच्छा, पशुओं से कैसे बचाते हैं?
पशुओं से सब जाब्ता रखता है।
जाबता रहते हैं।
हाँ,
तो कई बार होता है कि पेड़ जब कोई पशु ऊपर से खा जाता है, बड़ा जी खराब होता है, बड़ा मन खराब होता है, फिर नए सिरे से उसको पालना शुरू करते हैं, एक एक पत्ते को फिर देखते हैं। तो ऐसे आपने कई वाकये देखे होंगे, कई बार देखा है।
देखते हैं सर। हाँ,
तो आज इन वृक्षों को देखकर कैसा महसूस होता है?
बहुत बढ़िया होता है सर।
बहुत अच्छा महसूस होता है। तो ये बात सही है, जब अपनी मेहनत दिखती है तो बड़ा आनंद आता है। अब ये एक दृश्य जो है ये हम आपको और दिखाते हैं।
मतलब कई बार नुकसान भी होता है, जैसे जय सिंह ने बताया आपको कि भाई हम उधर काम लगे हुए रहते हैं तो 10-10 रोज़ पूरे दिन अंदर रह जाते हैं और पता नहीं लगता।
ओहो,
और हो सकता है आज आप अगर आपका भाग्य तेज है तो आपको हिरण भी दिख सकता है।
अच्छा, यहाँ अंदर हिरण भी आ जाते हैं, तो वो भी एक नुकसान हो जाता है।
हाँ हाँ हाँ। नुकसान रोज को तो हम भगाते हैं, हिरण को नहीं भगाते नहीं।
नहीं भगाते, कितना खाएगा वो भी अपने भाग्य का खाता है।
हाँ हाँ
तो
ये सब कभी चिड़ी नहीं उड़ाया, जानवर नहीं उड़ाते हम,
अच्छा, जितना आता है खाता है, कोई बात नहीं
बस जानवर नहीं उड़ाता सर।
जी। तो देखिए कि असली किसान वही होता है जिसका जो है छठा हिस्सा जीवों को जाता है और कुछ हिस्सा जो है वो नीचे ज़मीन में रहने वाले जीवों को जाता है, पक्षियों को जाता है, जानवरों को जाता है। किसान अपने हिस्से में से दान करता है। शायद आम आदमी आजकल दान करे ना करे।
हाँ, पहले दिन से ही चालू हो जाता है।
जी हाँ, पहले दिन से ये दान रहता है। तो अब अगर आप किसान बनना है तो एकदम सीना तान के बनिए किसान, और ये कोई छोटी बात नहीं है। इसीलिए जय जवान जय किसान का नारा जो है हमारे देश में दिया गया है। जवान और किसान बराबर मेहनत, कड़ी मेहनत करता है, तब जाके हमारे देश को सुरक्षा मिलती है और हमारे देश को अन्न की सुरक्षा मिलती है। ये सुरक्षा बनी रहे और हमारे युवा किसान कृष्णपाल सिंह जी जैसे युवा और जो है इस धरती में पैदा हों और हमारे पूरे चूरू जिले को हरा भरा करें, यही हम आपको शुभकामनाएं देते हैं और हमारे किसानों को हम संदेश देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद कृष्णपाल जी।
धन्यवाद साहब।
तो खिवंसर के गांव में और 100 बीघा खेत में 14 से 15 हजार पेड़ों के बीच में और उनके साथ इन फसलों के बीच में हमने आपको ये रिपोर्ट दिखाई। अपने खेत में आप भी ऐसा प्रयास कर सकते हैं। इन युवाओं से आप एक प्रेरणा ले सकते हैं। और कृष्णपाल सिंह जी से हमने इजाज़त ली है, अब आपसे इजाज़त लेते हैं। मेरे साथी कैमरे पर रोहित चौहान और मैं डॉक्टर मनोज शर्मा Trinetra TV के लिए लेते हैं इजाज़त। नमस्कार।